नमस्कार दोस्तों, about cold storage in Hindi channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम इस video में बात करेंगे वेपर कंप्रेशन refrigeration cycle के बारे में और बात करेंगे कि ये सिस्टम कैसे काम करता है और इसमें कौन सा रेफ्रिजरेंट यूज होता है और कौन सा रेफ्रिजरेंट इस सिस्टम के लिए उपयुक्त है, इन सभी के बारे में बात करेंगे। दोस्तों हो सकता है कि इस सिस्टम से रिलेटेड आप बहुत सारे वीडियो देख चुके हों, बट इस video में कुछ नया सीखने को मिलेगा आपको। तो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें और अभी तक इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ देख सकते हैं कि मेरे सामने एक refrigeration cycle का डायग्राम है। तो इस डायग्राम में आपको बहुत सारे कंपोनेंट दिख रहे होंगे, जैसे कि यह है कंप्रेसर और ये है कंडेंसर, उसके बाद ये है रिसीवर, उसके बाद ये है एक्सपेंशन वाल्व और उसके बाद ये है इवेपोरेटर। दोस्तों इस video में इस सिस्टम से रिलेटेड सिर्फ डायग्राम पर ही नहीं बताऊंगा, बल्कि मैं कमर्शियल रेफ्रिजरेशन प्लांट में ले जाकर आपको दिखाऊंगा कि वहां पर ये सिस्टम किस तरह लगा हुआ है और ये कैसे काम करता है। ये सभी मैं बताऊंगा इस video में दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं कंप्रेसर के बारे में, क्योंकि ये सिस्टम का मुख्य पार्ट होता है। दोस्तों कंप्रेसर का मुख्य रूप से दो काम होता है। पहला, इस सिस्टम में प्रेशर डिफरेंस बनाए रखना और दूसरा, इस सिस्टम के अंदर रेफ्रिजरेंट प्रवाहित करते रहना। दोस्तों यहाँ देख सकते हैं कि कंप्रेसर में दो मुख्य लाइन है, ये है सेक्शन लाइन और ये है डिस्चार्ज लाइन। और यहाँ देख सकते हैं कि इसमें एक क्रैंक शाफ्ट है और इसके साथ में एक पिस्टन लगा हुआ है। जब क्रैंक शाफ्ट घूमता है तो ये पिस्टन है ऊपर नीचे मूव करता है। जब पिस्टन नीचे को आता है तो सेक्शन में मौजूद low pressure low temperature vapour refrigerant suction inlet valve के जरिए इस सिलेंडर में दाखिल होता है और जब पिस्टन ऊपर को आता है तो इस रेफ्रिजरेंट को कंप्रेस करते हुए डिस्चार्ज आउटलेट वाल्व के द्वारा डिस्चार्ज कर देता है। डिस्चार्ज होने के बाद ये जो रेफ्रिजरेंट है इसका जो प्रेशर और इसका टेम्परेचर हाई हो जाता है, यानी बढ़ जाता है और ये high pressure high temperature vapour refrigerant में कन्वर्ट हो जाता है। और ये high pressure high temperature vapour refrigerant आगे बढ़ता है और इस पाइप के जरिए ये जाता है कंडेंसर में। यहाँ देख सकते हैं कि ये कंडेंसर है, इसमें ये घूमता है और घूमने के दौरान ये ठंडा होता है। क्योंकि इस रेफ्रिजरेंट का तापमान बाहर के वातावरण से काफी ज्यादा हाई होता है, इस कारण से ये अपना गर्मी वातावरण में छोड़ देता है और धीरे धीरे ठंडा होने लगता है। ठंडा होने के कारण ये कंडेंस होने लगता है और कंडेंस होने के बाद लिक्विड फॉर्म में आ जाता है। और ये हाई प्रेशर लिक्विड रेफ्रिजरेंट इस पाइप के जरिए ये आ जाता है रिसीवर में, जहाँ पर ये इकट्ठा होते रहता है। यहाँ से लिक्विड रेफ्रिजरेंट ये आता है एक्सपेंशन वाल्व में। दोस्तों एक्सपेंशन वाल्व को थ्रोटल वाल्व भी बोलते हैं। इसमें एक पतला सा होल होता है और इस पतले से होल के जरिए हाई प्रेशर लिक्विड रेफ्रिजरेंट को इवेपोरेटर में पुश कर दिया जाता है। पुश होने के बाद ये रेफ्रिजरेंट एक्सपेंड हो जाता है, यानी फैल जाता है। दोस्तों अगर बात करें इस सिस्टम में यूज होने वाले रेफ्रिजरेंट के बारे में तो इसकी लिस्ट बहुत लंबी है, मैं सभी रेफ्रिजरेंट का नाम नहीं बता सकता इस video में, लेकिन अमोनिया आधारित रेफ्रिजरेशन सिस्टम को कम बिजली की आवश्यकता होती है। लिक्विड को इवापोरेशन के लिए हीट एनर्जी की आवश्यकता होती है। जब लिक्विड अमोनिया वेपराइज होता है तो यह अपना तापमान चेंज किए बिना बड़ी मात्रा में हीट को अवशोषित करता है। इन कारणों से अमोनिया व्यापक रूप से बड़े कमर्शियल रेफ्रिजरेशन प्लांट में एक रेफ्रिजरेंट के तौर पर यूज किया जाता है। जब हाई प्रेशर लिक्विड रेफ्रिजरेंट को एक्सपेंशन वाल्व के द्वारा इवेपोरेटर में पुश किया जाता है तो उसमें लो प्रेशर होने के कारण ये रेफ्रिजरेंट एक्सपेंड हो जाता है, क्योंकि इवेपोरेटर में लो प्रेशर मेंटेनेंस करके रखा जाता है। इसलिए हाई प्रेशर लिक्विड रेफ्रिजरेंट जब इवेपोरेटर में एंटर होता है तो ये एक्सपेंड हो जाता है और उबल जाता है और आसपास के हीट को अवशोषित करके वेपराइज हो जाता है, यानी वाष्पित हो जाता है, या यूं कहें कि आसपास कूलिंग क्रिएट करने लगता है और ये low pressure low temperature vapour refrigerant में कन्वर्ट हो जाता है, जो कि ये लिक्विड और वेपर रेफ्रिजरेंट का मिक्सचर होता है। और ये low pressure low temperature vapour refrigerant फिर से इस पाइप के जरिए आ जाता है कंप्रेसर में और कंप्रेसर इसे फिर से कंप्रेस कर देता है और high pressure high temperature vapour refrigerant में कन्वर्ट कर देता है और ये साइकिल चलते रहता है, जिससे कूलिंग क्रिएट होते रहता है और इस प्रकार refrigeration cycle पूरा होता है। तो दोस्तों आपने जाना कि वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन सिस्टम कैसे काम करता है। अब चलिए दोस्तों आपको ले चलता हूं कमर्शियल रेफ्रिजरेशन प्लांट में और दिखाता हूं कि वहां पर ये सिस्टम किस प्रकार लगा हुआ है। तो चलिए दोस्तों चलते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं कि ये है कमर्शियल रेफ्रिजरेशन प्लांट, जो कि ये cold storage है। तो यहाँ देख सकते हैं दोस्तों कि ये है कंप्रेसर। कंप्रेसर के वर्क के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ। और यहाँ देख सकते हैं कि ये है सेक्शन लाइन और ये है डिस्चार्ज लाइन। तो दोस्तों सेक्शन लाइन से low pressure low temperature vapour refrigerant इस पाइप के जरिए सिलेंडर में जाता है और पिस्टन इसे कंप्रेस करते हुए इस पाइप में डिस्चार्ज लाइन में डिस्चार्ज करता है और इस पाइप लाइन के जरिए ये चला जाता है कंडेंसर में, जो कि वहां पर ये ठंडा होता है। तो दोस्तों देख सकते हैं कि ये है कंडेंसर। अभी ये प्लांट चल रहा है, इसे बंद करके आपको ऊपर ले जाकर दिखाता हूँ। तो चलिए ऊपर चलते हैं।
दोस्तों इस पाइप के जरिए high pressure high temperature vapour refrigerant यहाँ आता है, इस बड़े मोटे वाले पाइप में आता है और यहाँ से आपको दिखाता हूँ, इधर इस पाइप में आता है और यहाँ से इसमें घूमता है। घूमने के दौरान ये ठंडा होता है और और ठंडा होने के दौरान ये कंडेंस होने लगता है और कंडेंस होकर देख सकते हैं कि नीचे वाले पाइप में आ जाता है और नीचे आकर पूरी तरह लिक्विड फॉर्म में आ जाता है और यहाँ से इस पाइप के जरिए ये चला जाता है रिसीवर में।
तो दोस्तों देख सकते हैं कि ये है रिसीवर, जो कि एक तरह का टैंक होता है। इसमें हाई प्रेशर लिक्विड रेफ्रिजरेंट होता है अमोनिया। और यहाँ देख सकते हैं कि ये जो पाइप है ये कंडेंसर से आ रहा है और ये आकर इसमें जो लिक्विड रेफ्रिजरेंट है इसमें जमा होता है और स्टोर होता है। और यहाँ से और यहाँ से जो ये पाइप है यहाँ से ये चला जाता है इवोपरेटर में। तो चलिए वहाँ चलते हैं।
तो देख सकते हैं दोस्तों कि ये है इवोपरेटर, इसी से कूलिंग क्रिएट होता है। और यहाँ देख सकते हैं कि ये है एक्सपेंशन वाल्व। एक्सपेंशन वाल्व को थ्रॉटल वाल्व भी बोलते हैं या थ्रॉटलिंग वाल्व भी बोलते हैं। तो ये है एक्सपेंशन वाल्व। इस एक्सपेंशन वाल्व में पतला सा होल होता है और इस पतला से होल से होकर जो हाई प्रेशर लिक्विड रेफ्रिजरेंट है ये आता है इस पाइपलाइन के जरिए इस इवोपरेटर में। और यहाँ ये इसके अंदर दिखा देता हूँ, ये पाइप लगा है, देख सकते हैं इसमें घुमा हुआ है और यहाँ ऊपर की साइड में आता है और इसमें कूलिंग क्रिएट होता है और इसमें बर्फ भी आ जाता है। तो इस एक्सपेंशन वाल्व से हाई प्रेशर लिक्विड रेफ्रिजरेंट इसके अंदर जाता है तो ये एक्सपेंड होता है। एक्सपेंड होने के बाद ये बॉयल हो जाता है। बॉयल होने के बाद ये आसपास की गर्मी को अवशोषित करके वेपराइज होता है और इसलिए यहाँ कूलिंग क्रिएट होने लगता है। यहाँ देख सकते हैं कि इसमें जो भी सामान रखा होगा उन सभी का जो हीट है ये ऑब्जर्व करेगा, यानी इसमें कूलिंग क्रिएट करेगा। तो इस इवोपरेटर में low pressure low temperature vapour refrigerant इस पाइप के जरिए ये फिर से चला जाता है कंप्रेसर में और कंप्रेसर फिर से उसे कंप्रेस कर देता है और इस तरह ये लगातार जो प्रक्रिया है चलता रहता है, जिसके कारण से इस रूम के अंदर कूलिंग क्रिएट होते रहता है। तो दोस्तों इस तरह refrigeration cycle कंप्लीट होता है। तो दोस्तों आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और अभी तक इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी करें। तो दोस्तों मिलते हैं किसी और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।